हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल PS Study Center में और IGNOU की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट है आप सभी के लिए। फाइनली IGNOU ने june 2021 के लिए हॉल टिकट रिलीज़ कर दिया है। तो ये हॉल टिकट या एडमिट कार्ड आपको किस तरीके से डाउनलोड करना है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। आप में से मोस्टली स्टूडेंट्स ने आपने पहले ही डाउनलोड कर लिया होगा, लेकिन जिन स्टूडेंट्स को भी अभी तक नहीं पता कि हॉल टिकट रिलीज़ हो गया है या किस तरीके से डाउनलोड करना है, तो इस वीडियो की हेल्प से आप अपने हॉल टिकट को डाउनलोड कर पाएंगे। तो अभी हम IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं, ignou dot A C dot in. जब आप नीचे यहाँ स्क्रॉल करेंगे तो आप यहाँ न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट सेक्शन या अलर्ट सेक्शन में देख पा रहे होंगे hall ticket for June 2021 term and examinations. तो यहाँ आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं एक नया इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको अपना इनरोलमेंट नंबर और प्रोग्राम सेलेक्ट करना है, उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करना है। सबमिट करते ही आपके सामने आपका एडमिट कार्ड या हॉल टिकट आ जाएगा। तो इस तरीके से आपका हॉल टिकट कुछ आ जाएगा। इस बार आप कुछ चेंजेस देख रहे होंगे, यहाँ पे फ़ोटोग्राफ जो है अपलोडेड नहीं है, तो जब आप इसका प्रिंट लेंगे तो यहाँ अपनी एक फ़ोटोग्राफ को पेस्ट कर देंगे और उसे सेल्फ अटेस्ट कर देंगे, यानी वहाँ सिग्नेचर भी कर देंगे। एडिट Admit card में ही आपको डेट और टाइमिंग दिया हुआ है कि किस टाइमिंग में कौन से डेट पे कौन सा आपका एग्ज़ाम होगा। दो शिफ्ट में IGNOU exam कंडक्ट करवाता है, एक मॉर्निंग शिफ्ट और दूसरा आफ्टरनून शिफ्ट में। तो जो मॉर्निंग शिफ्ट है वो 10 बजे से 1 बजे के बीच होगा और आफ्टरनून शिफ्ट जो है वो 2 बजे से 5 बजे के बीच में होगा। यहाँ आपको कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स दी गई है, इन्हें आप पढ़ लीजिएगा। आ, कुछ को हम आपको बता देते हैं। यहाँ पहला जो आपको बताया गया है ये एग्ज़ामिनेशन सेंटर को लेकर है कि एग्ज़ामिनेशन सेंटर जो है चेंज नहीं किया जाएगा, क्योंकि पहले ही IGNOU ने इसके लिए एक पोर्टल आपके लिए प्रोवाइड करवा दिया गया था कि जो स्टूडेंट्स किसी अदर स्टेट में एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो वहाँ वो अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा है आपका जो दिव्यांग स्टूडेंट्स है तो उनको किसी टाइप की जो भी सहूलियत या हेल्प चाहिए होती है, जैसे राइटर्स की जो आंसर उनके लिखते हैं, तो उसके लिए वो पहले ही अपने रीजनल सेंटर में कांटेक्ट कर लेंगे। तीसरा पॉइंट आपको बताया गया है कि जिन स्टूडेंट्स के पास भी IGNOU का आईडी कार्ड नहीं है तो वो कोई भी गवर्नमेंट का जो आईडी कार्ड इशू किया गया है, चाहे आधार कार्ड हो, आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो, वोटर आईडी कार्ड हो, तो ये भी इस बार वैलिड माना जाएगा। तो आपके पास अगर IGNOU का आईडी कार्ड नहीं है तो इसको भी आप कैरी कर सकते हैं। साथ ही साथ फोर्थ नंबर में आपको बताया गया है कि मोबाइल फ़ोन जो है एग्ज़ामिनेशन हॉल में अलाउड नहीं है, कैलकुलेटर अलाउड नहीं है। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन का जो भी प्रोटोकॉल है आप उसको फॉलो करेंगे। सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सोशल डिस्टेंसिंग का यहाँ बताया गया है, उसको मेंटेन रखना है।
और यहाँ मीडियम के बारे में बताया गया है कि एग्ज़ाम्स को आप जो है हिंदी या इंग्लिश किसी भी मीडियम में दे सकते हैं। रीजनल लैंग्वेज में आप एग्ज़ाम नहीं दे सकते, लेकिन अगर कोई रीजनल लैंग्वेज का अगर सब्जेक्ट है तब वो आप उसमें लिख पाएंगे। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन को। और यहाँ ये भी बताया गया है इलेवेंथ नंबर पॉइंट्स में कि कौन से पेपर जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आएंगे या ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम जिनका करवाया जाएगा। तो वो कोड देख लीजिए यहाँ पे B S H F one zero one, F S T zero one, B P C C, H N B N S forty one, forty two, B L I eleven, twelve, thirteen और फोर्टीन। इसके अलावा कुछ और कोड्स भी है तो उनको आप देख लीजिए। ये जो सब्जेक्ट्स है आपके ये मल्टीपल चॉइस एग्जामिनेशन करवाए जाएंगे। तो डाउनलोड करने के लिए इस एडमिट कार्ड को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डायरेक्ट लिंक दे दिया गया है, वहां से जाकर आप उसे डाउनलोड कर पाएंगे। कोई अगर प्रॉब्लम आ रही हो तो उसे आप हमें कमेंट कीजिए, हम उसका सॉल्यूशन आपके लिए प्रोवाइड करवाने का प्रयास करेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.